हेड़ो फ्रेंट्स विल्कॉन टू फंहिल टेक लाइफ मैं शुरू भाम आज में आखो बतानी जा रहा हूं कि आप एन्डॉःट में एक फीचर है जो की बहुत ही कम लोग जानते हैं और बहुत ही useful feature है आप उसे कैसे use कर सकते हैं जैसे कि आप किसी से बात करते होंगे call लगाना रहता होगा तो आप ज्यादे से ज्यादा 5 या 6 जन से mostly आप बात करते होंगे उसके लिए आपको बार बार contacts खोलना पड़ता होगा या फिर recent dials खोलना होगा आप मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे वह एक ही click पे आप किसी को भी call लगा सकते हैं उसके लिए आपको अपने home screen पे hold रखना होगा आपको visits क्लिक करना होगा विजिट्स पे जैसे अब विजिट्स पे click करेंगे तो आपको विजिट्स पे आप गवार करेंगे अगर आप 9 लॉंचर यूज करें तो आपको shortcuts बहुत सारे मिलेंगे जैसे आप scroll down करेंगे तो आपको Contacts आएगा आप देख सकते हैं Contacts में तो लास्ट में टारेक डाइल और डारेक मैसेज दिया है आप डारेक डाइल को ड्राइग और ड्रॉप किजिए अपने होम स्क्रीन पर तो आपको Contacts आपका खुल जाएगा जिस इस Contacts का आप मोचली यूज़ करते हैं उसका आप यहां नमबर डाल सकते हैं जैसे मैं यह फर्स नमबर डाल रहा हूँ अब जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे सिर्फ एक क्लिक से ही आपको यह टाइल हो जाएगा आपको इस सिम्स ले करना होगा अब यह सिम्स ले कर सकते हैं मैं दूसरा कॉंट्रेक्ट में बैलेंस जैसे करता हूँ अब एक क्लिक में बैलेंस भी चेक कर सकते हैं आप जैसे ही से क्लिक करेंगे यह बैलेंस आटोमेटिकली एक क्लिक में ही आप बैलेंस अपना चेक कर पाएंगे इसी तरह अब और भी सॉटकर्ट्स यूज़ कर पा गौर करें किये होंगे कि आपके email accounts में categories wide divided रहे जैसे social promotion updates और किसी भी एक category को भी आप directly open कर सकते हैं जैसे कि आप social ज्यादा आपका email आता है इस category में तो आप इस category को shortcut add कर सकते हैं आप जैसे इस click करेंगे आपका जितने भी social related email से automatically आपका ये खुल जाएगा उसी तरह आप और भी shortcuts add कर सकते हैं जैसे कि अगर आप Google Maps यूज करते हैं तो आप और भी कोई भी directions अगर आप set कर देंगे तो एक click में वो directions खुल जाएगा जैसे कि इस shortcut को जैसे ही आप करेंगे तो आपका option दिया जाएगा पहले कि आप mostly कैसे travel करते हैं तो लेट से आप walking travel करते हैं आप यहाँ अपना destination add कर सकते हैं आप जो भी destination है आप उसे search कर लीजिए आप यहाँ shortcut name कुछ भी आप दे सकते हैं और इसे आप save कर लीजिए अप जैसे ही आप इसे क्लिक करेंगे आपने जो भी location save किया है वो आपका खुल जाएगा आप यह देख सकते हैं यह automatically मैंने location save किया है मेरा current location यह देखा रहा है सिमिलरली आप और भी interesting shortcuts आप यूज कर सकते हैं जैसे कि आप settings का shortcuts बहुत healing shortcuts होते हैं सेटिंग जैसी करेंगे आप धेर सारे options यहाँ पर मिलेंगे जैसे कि आप battery आप अपना battery consumption अगर आप यह settings में जा जाएके बारबर चेक करते हैं तो उसके जगह में आप यह shortcut add करके एक click से ही आपका battery shortcuts आपके सामने होगा इसी तरह आप और भी interesting shortcuts add कर सकते हैं जैसे कि मैं checking को फिर से drop कर रहा हूं अब आप देख सकते हैं यहाँ ठेल सारा और भी options है जैसे कि आप memory आपको आप बारबर देखते हैं तो आप memory पे click किजिए आपका memory shortcut add हो गया जैसे आप इस click करते हैं आपका directly यह memory खोई जाता है उमीद करता हूं दोस्तों को वीडियो पसंद आया होगा ऐसे ही मैं वीडियो इंट्रेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेर करना ना बूले कि वीडियो थांस अप इस वीडियो तो सब्सक्राइब और सेर थांस वाचिए बढ़ लाइक अबद्दी बद्रेस्ट तक रहता है